तो कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज की जो आप लोगों की वीडियो है ये उन लोगों के लिए है जो पटवारी और लेखपाल का फॉर्म जिन लोगों ने भरा हुआ है उसी का आज दूसरा भाग है। और ये वीडियो जो है उस सब के लिए इक्वल रूप से बेनिफिशियल होगी जो पहली बार, यानी जिसको अभी अंडर ग्रेजुएशन है या जो अभी चल रहा है, जिसकी पहली बार इसके अंदर ये थिंकिंग आई है कि यार मैं भी उत्तराखंड में uksssc या कोई ukpsc वगैरह के एग्ज़ाम क्रैक करूंगा, आगे की प्लानिंग जो होती है हर किसी की, यानी पहली बार जो तैयारी कर रहे हैं, जो हाल फिलहाल में मुझसे जुड़े हैं उनके लिए, साथ ही साथ जो पटवारी और लेखपाल की भर्ती है उनके लिए, और उसके अलावा जो वीडियो बीपीडीओ कनिष्ठ सहायक वगैरह की ऑलरेडी मेरे साथ तैयारी कर रहे हैं उनके लिए रिविज़न के रूप में ये वीडियो इक्वली क्या होगी, बेनिफिशियल होगी, यानी आप सबके लिए समान रूप से क्या है, बेनिफिशियल है। देखिए लास्ट टाइम पे मैंने जो आपको इस वीडियो का, इस सीरीज़ का पहला भाग दिया था वो दिया था 1 जुलाई को। आज जो वीडियो का पार्ट आया है वो आएगा 15 जुलाई को, और इसके बाद जो आएगा वो आएगा 30 जुलाई को। यानी एक महीने में 3 वीडियो अगर मैं इसके दूं और उसके बाद आप लोग अपने अंदर परिवर्तन देखना, अपने अंदर चेंजेस देखना, आपको महसूस होने लग जाएगा कि किसी भी चीज़ में, किसी चीज़ की शुरुआत करने में रणनीति का होना कितना महत्वपूर्ण है, और उसी रणनीति का हिस्सा आप लोग अब बन चुके हैं। जैसा जैसा मैंने बताया आपको, उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने वो फॉलो किया। सबसे पहले शुभकामनाएं, कॉन्ग्रेचुलेशंस उन लोगों को जिसने वो 1 तारीख वाली वीडियो यानी 1 जुलाई वाली वीडियो इस सीरीज़ की देखी और उसको फॉलो किया। फॉलो करने के बाद आज अपने आप से आप लोग पूछे, 15 तारीख आ चुकी है, इन 15 दिनों में आपने कितना कुछ नहीं सीखा। पूरी डिस्ट्रिक्ट सीरीज आप लोगों ने कंप्लीट कर ली होगी, साथ ही साथ आपने हिंदी uksssc वाला जो मैंने फोल्डर दिया था, मैंने कहा कि इसके ग्रामर वाले पोर्शन को आप लोग देख लेना, वो आप लोगों ने कंप्लीट कर लिया होगा। और तीसरी चीज़ जो मैंने कहा था कि हिस्ट्री जो पढ़ोगे जीएस की, ल्यूसेंट से शुरुआत करोगे, और पढ़ने का तरीका बताया था कि पहले आप लोगों को ल्यूसेंट ब्लू वाली जो है वो बुक पढ़नी है, उसके बाद उसी चैप्टर को एमसीक्यू करने हैं, जो नहीं आता उसको नोट करो, जो आता है उसको बुक में ही टिक करो, एमसीक्यू से आपको नोट्स नहीं बनाने। तो आप लोगों ने अगर ये सब किया है, आप अपने अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस पा रहे होंगे, बहुत ज़्यादा आपके अंदर परिवर्तन आ गया होगा, और ये बहुत शुभ संकेत आप लोगों के चयन के लिए होता है, ठीक है। तो आप लोग इसी तरीके से आगे भी फॉलो करेंगे चीज़ों को, जो बताया जाएगा, जिस चीज़ को गाइड किया जाएगा उस चीज़ को आप ज़रूर क्या करेंगे, फॉलो करेंगे, ठीक है। दूसरी बात मैं आप लोगों से कहूँगा, जिस चीज़ को शुरू करने में, एक ऐसी जिला सीरीज जिसको कंप्लीट करने में मुझे 3 महीने का समय लगा, लगभग 47 से 48 वीडियो मैंने बनाई, उस वीडियो को, उन सीरीज़ को आप 15 दिनों में कंप्लीट कर चुके हैं। तो ये सोचिए कि आपकी स्पीड कितनी सही है, कितने सही तरीके से आप लोग जा रहे हैं। एक बात अपनी आत्मा से, अपने दिल से खुद आप लोग पूछना, क्या अगर आप उस चीज़ को फॉलो नहीं करते जो मैंने आपको बताया, उन लोगों को जिसने वो फॉलो किया है, हालांकि जिसने वो फॉलो नहीं किया अभी भी आप लोगों के पास समय है, कुछ नहीं बिगड़ा है, आप उस वीडियो को देखिए और उसमें बताए गए दिशा निर्देशों को फॉलो कीजिए, आप लोगों को निश्चित रूप से फायदा होगा। तो आप लोग अपने आप से पूछिए जिसने वो कंप्लीट कर लिए है, क्या अगर वो सीरीज़ नहीं देखते, उसको फॉलो नहीं करते, इन पंद्रह दिनों में वो भटकाव होता कि नहीं होता जो हमेशा आप लोगों के अंदर रहता है। यानी आप अभी तक भटकते रहते, कभी कुछ पढ़ते कभी कुछ पढ़ते, एक प्लानिंग नहीं होती, एक योजना नहीं होती, और आप लोग जब तक फॉर्म की जो विज्ञप्ति भरने की अंतिम तिथि खत्म नहीं हो जाती तब तक ऐसे ही भटकते रहते, कभी कुछ पढ़ते कभी कुछ पढ़ते। तो मेरा ये टारगेट है कि आप लोगों को मैं अपने साथ जितनी जल्दी हो सके लेके आऊँ, यानी जो मेरी रेगुलर क्लासेस चलती हैं लगभग ग्यारह बजे अपलोड होती हैं, वहाँ पे मैं आप लोगों को जल्द से जल्दी लाने के प्रयास करूँगा, ताकि आपका जैसे ही आप मेरे साथ पहुँच जाएं तो हमारा ओवरऑल कोर्स क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, और आप भी क्या कर लेंगे, कोर्स कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद जैसे ही आपको समय मतलब समय मिलेगा, क्योंकि पेपर तो आपका लेट ही होगा, बीपीडीओ वीडियो के बाद ही पटवारी और लेखपाल का पेपर होगा, तो वो जो एक्स्ट्रा टाइम मिलेगा वहाँ पर आपको प्रैक्टिस कराना, क्वेश्चन कराना, कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं, ये सब मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। एक दूसरी बात, कई लोगों ने मुझसे पूछा कि सर एक बार फिर से परीक्षा का पैटर्न बता देना। आपको बता दूं सौ नंबर का एक पेपर होगा, उसमें जो है ग्रेजुएशन लेवल का जो सिलेबस है, चालीस नंबर की उत्तराखंड, बीस नंबर की हिंदी व चालीस नंबर का जीएस वाला पोर्शन है। उस जीएस वाले पोर्शन के अंदर कुछ क्वेश्चन आपके कंप्यूटर के होंगे, कुछ आपके रीजनिंग के होंगे और मैथ्स वगैरह नहीं है, ठीक है। तो ये ओवरऑल एक पैटर्न है हंड्रेड मार्क्स का, इसको आप लोगों ने फॉलो करना है। अब आता है आज की बात, यहाँ से आप लोगों को क्या करना है, कैसे आप लोगों को चलना है, उन चीज़ों को आप लोग फॉलो करेंगे तो निश्चित रूप से आपको क्या मिलेगी, सफलता मिलेगी। तो हमारी जो नई प्लानिंग है आज से वो शुरुआत होती है, आज पंद्रह जुलाई है, तो आपके पास जो टाइम है पंद्रह से तीस जुलाई तक का कि कैसे आप लोगों ने एक पूरी की पूरी अच्छी रणनीति के साथ आगे बढ़ना है, कैसे इस चीज़ को कंप्लीट करना है, आप लोगों को मैं बताऊंगा। अभी भी पिछली बार की क्लास की तरह बुक नहीं छूनी है, यानी किताब अभी नहीं पढ़नी आप लोगों को। किताब पढ़ने का जो टाइम होगा वो होगा एक अगस्त से। जुलाई का महीना आप इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे और निश्चित रूप से अपने आप से आपको खुशी होगी, अपने आप को आप धीरे धीरे क्या करने लगेंगे, पसंद करने लगेंगे कि यार हाँ आप चीज़ों को सीख रहे हैं, आपके अंदर क्या हो रही हैं चीज़ें समाहित हो रही हैं, यानी आपको अच्छा फील होने लगेगा। और ये क्या होता है, सिलेक्शन का सबसे बढ़िया तरीका होता है। हम लोग छोटे छोटे टुकड़ों में जब प्लानिंग करते हैं तो उसी से हम लोग क्या बढ़ते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं और चयन होने की संभावनाओं को क्या मिलता है, बहुत ज़्यादा जोर मिलता है। पंद्रह से तीस जुलाई तक का यानी जो दूसरा हमारा फेज है, दूसरी वीडियो है, इसके अंदर भी आपको तीन चीज़ें पढ़नी है। यानी आपको कुछ पोर्शन में उत्तराखंड का दूंगा, कुछ पोर्शन में आपको हिंदी का दूंगा और तीसरा पोर्शन में जीएस को दूंगा। ये मानते हुए कि ध्यान से सुनना, एक जुलाई से 15 जुलाई तक, ये मानते हुए कि 1 जुलाई से 15 जुलाई तक जो मैंने आपको काम दिया था उत्तराखंड में, आप लोगों ने डिस्ट्रिक्ट सीरीज यानी डीएस कंप्लीट कर ली होगी, तेरह के तेरह जिले। अभी रिवाइज नहीं करना था, मैंने कहा था, ठीक है। दूसरा, हिंदी के अंदर आपने जो मैंने फोल्डर बनाया था uksssc हिंदी वाला, जिसके अंदर आपको ग्रामर की चीज़ें दिख, दिख रही थी, हिंदी व्याकरण, वो कंप्लीट कर लिया होगा। और जीएस के अंदर मैंने जो आपको दिया था हिस्ट्री ल्यूसेंट, ठीक है, हिस्ट्री किससे, ल्यूसेंट से, दोनों बुकों से, ल्यूसेंट एमसीक्यू, ल्यूसेंट प्लस उसकी एमसीक्यू, इससे आप लोगों ने कंप्लीट कर ली होगी। ये काम था आपका पंद्रह एक से पंद्रह जुलाई तक का। अब आता है पंद्रह से तीस जुलाई तक का। हम लोग क्या करेंगे, इसी प्रकार से आगे बढ़ेंगे। हम लोग ये जानते हैं कि सबसे ज़्यादा वेटेज उत्तराखंड का है, तो हम उत्तराखंड को 40 नंबर की जो उत्तराखंड है इसको बहुत बेहतर तरीके से तैयार करने का प्रयास करेंगे। तो आप लोग क्या करेंगे, इस उत्तराखंड के अंदर आपको प्लेलिस्ट में चैनल पे जाना, मेन पेज पे जाना, उसके बाद प्लेलिस्ट दिखेगी, वहां पे आपको फोल्डर दिखेंगे। दो फोल्डर आपको निश्चित रूप से कंप्लीट करने हैं। इन दो फोल्डर के अंदर पंद्रह दिनों के अंदर पहला आपको करना होगा Uttarakhand individual topic series ITS, यानी उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज के अंदर आपको कई टॉपिक दिखेंगे उत्तराखंड के, जैसे उत्तराखंड में वन रिपोर्ट, उत्तराखंड में पंचायती राज, उत्तराखंड में नेशनल हाईवे, उत्तराखंड की जनजातियां, उत्तराखंड का भौगोलिक विभाजन, भौगोलिक परिचय, यानी एक बेसिक जो उत्तराखंड का आप सभी लोगों को आना चाहिए, उस उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज को आप लोग आने वाले पंद्रह दिनों के अंदर कंप्लीट कर ही लेंगे, ये मुझे पूरी उम्मीद है। ये मानते हुए जब आपने यहाँ आपने इस डिस्ट्रिक्ट सीरीज के 47 और 48 वीडियोस को, कई लोगों ने तो मुझे सात या आठवें दिन मैसेज कर दिया था कि सर हम लोगों का ये कंप्लीट हो गया है, अब हम क्या करें। उन लोगों को मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं जिसने इस चीज़ पे ध्यान दिया, और मैं आपको निश्चित रूप से गारंटी के साथ कहता हूं एग्जाम में आपको इसका बहुत फायदा होगा। लोग अपना फॉर्म फिल ही कर रहे होंगे, आपका आधा सफर तय हो जाएगा इस उम्मीद के साथ कि आप लोग ये कर रहे हैं, ठीक है। तो उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज को आपने आने वाले 15 से 30 जुलाई के बीच कंप्लीट करना है किसी भी केस में। साथ ही साथ उत्तराखंड की हिस्ट्री, क्योंकि पढ़ोगे तभी बढ़ोगे, ठीक है, उत्तराखंड की हिस्ट्री, इन दो चीजों को आपने 15 दिनों के अंदर किसी भी केस में कंप्लीट करना होगा, इसको रिवाइज नहीं करना है। फिलहाल इस चीज को रिवाइज नहीं करना है, बस पढ़ना है, सीखना है कि हाँ ऐसा ऐसा होता है। रिवाइज का पूरा टाइम दिया जाएगा, कंप्लीट दिया जाएगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप ये कहें कि सर आपने हमें बेवकूफ़ समझ रखा है कि अपनी वीडियो से किताबें कॉपियां भरवाए जा रहे हो, ऐसा तो कोई और भी कर देगा। देखिए, ये करने से आपको किताब पढ़ने में बहुत ज़्यादा सहूलियत हो जाएगी। जिस किताब को पढ़ने में खुजलाते रहोगे सर इस गर्मी में, उस किताब को अगर एक बार यहाँ से चीज़ें कंप्लीट कर लिए, समझने में बहुत आसानी होगी, चुटकियों का खेल आप लोगों के लिए हो जाएगा। क्योंकि मैंने उत्तराखंड के लिए आपको प्रेफरेंस दी है कि आपको सबसे ज़्यादा परीक्षावाणी को फोकस करना है, बाकी की किताबें कौन सी होंगी क्या होंगी समय आने पर आपको बता दिया जाएगा। तो उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज और उत्तराखंड हिस्ट्री आपको पंद्रह से तीस जुलाई तक कंप्लीट करनी है। किसी भी केस में स्टार्ट करोगे उत्तराखंड इंडिविजुअल सीरीज का। इसका क्या मतलब होगा, जब आप ये करोगे दिन के 24 घंटे होते हैं, अगर आप 7 से 8 घंटे अध्ययन कर रहे हैं, वास्तव में आप अपने लिए सीरियस हैं, आपके अंदर गट्स हैं, आप कर सकते हो, मैं ये मान रहा हूं, तो आप फिर भी इसको क्या करके दिखा देंगे, कंप्लीट करके दिखाएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। इस दौरान क्या होगा, डेली पढ़ने से पहले, डेली पढ़ने से पहले आपने जो नोटबुक बनाया है उत्तराखंड का डिस्ट्रिक्ट सीरीज, एक डिस्ट्रिक्ट सीरीज डेली रिवाइज करनी है। वन डिस्ट्रिक्ट सीरीज का क्या करना है, रिवीजन करना है। ठीक है, कब करना है रिवीजन, डेली के डेली करना है, एक जिला सीरीज डेली रिवाइज करनी है। यानी स्टार्ट 15 जुलाई से करोगे, पहला टॉपिक पढ़ोगे देहरादून को रिवाइज के रूप में जो आपके नोटबुक में लिखी गई है। साथ ही साथ जैसे ही रिवीजन होता है 13 दिन तो आपके ये रिवाइज में चले गए। अब बताओ कितनी प्यारी प्लानिंग है, कितने अच्छे तरीके से हम लोग बढ़ रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट सीरीज खाली डिस्ट्रिक्ट सीरीज नहीं है, ताल उसके अंदर हैं, बुग्याल उसके अंदर हैं, पर्वत वगैरह उसके अंदर हैं, मंदिर उसके अंदर हैं, गुफाएं उसके अंदर हैं। यानी आपका जो जो उत्तराखंड की भौगोलिक चीज़ें होती हैं, नेचुरल चीज़ें हैं, वो सब के सब उसके अंदर होती है। वो डिस्ट्रिक्ट सीरीज नाम की डिस्ट्रिक्ट सीरीज है, लेकिन उत्तराखंड का एक महत्वपूर्ण पोर्शन कंप्लीट करती है। जिसने वो वीडियो देखी है वो जानता है कि उस डिस्ट्रिक्ट सीरीज को पढ़ने के बाद चीज़ें कितनी आसान लगने लगती हैं। तो आप लोगों को डेली एक डिस्ट्रिक्ट सीरीज रिवाइज करनी है और साथ ही साथ उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक और उत्तराखंड हिस्ट्री को आपने कंप्लीट करना है। जहां तक मैं समझता हूं लगभग 27 से 28 वीडियो इसके अंदर है, यानी 30 वीडियो मैं मान के चल रहा हूं अधिकतम, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लगभग 30 वीडियो इसके अंदर दिखती हैं। जबकि उत्तराखंड इंडिविजुअल टॉपिक सीरीज के अंदर लगभग आपकी 25 वीडियो होंगी, यानी 25 और 30 मिला के आपको 55 या 50 के आसपास टोटल वीडियो मिलेंगी। जबकि जिला सीरीज में भी 47 वीडियो थी। जिला सीरीज के अंदर जो वीडियो थी उसको एक प्रकार से एक पैटर्न के हिसाब से आप लोगों ने पढ़ा और इसको भी आपने इसी तरीके से इस 30 वीडियो में बहुत सी वीडियो बहुत शॉर्ट शॉर्ट होंगी, आपको मेरा लाइट वर्जन दिखेगा इसमें, यानी आपको study with yogesh का लाइट वर्जन दिखेगा यूके हिस्ट्री में। क्यों? क्योंकि वो जो वीडियो थी मेरे प्रारंभ की वीडियो थी, जब मैं यूट्यूब पे आया था, नया नया था, कोई ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं था पढ़ाने का, तो वो इसलिए नहीं लगेंगी क्योंकि एक बोर्ड का साइज था वो छोटा था, उतना स्टूडेंट जुड़े नहीं थे, उतने इंथुजियाज्म के साथ मैं भी नहीं पढ़ाता था, 200, 250, 500, 1000, 1500 बच्चे जुड़े हुए थे, तो पढ़ा दिया, चलो ठीक है, स्टार्टिंग फेज होता है।
किसी भी इंसान का स्टार्टिंग फेज आपको वर्तमान से बहुत ज़्यादा डिफरेंट लगेगा, तो आप लोग उसको जितना कोशिश है समझने की कोशिश करना। पढ़ाया वहाँ भी मैंने अच्छा होगा, वीडियो की ड्यूरेशन कम होगी, कहीं 18 मिनट, 20 मिनट, 22 मिनट, 24 मिनट होगी, इसीलिए मैंने आपको ये दोनों चीज़ें यहाँ पे दे दी हैं। कहाँ से शुरू करोगे उत्तराखंड हिस्ट्री, जो पहला वहाँ पे दिख रखा है उत्तराखंड की आदिम जनजाति वगैरह से शुरू करोगे। हाँ, आदिम जनजाति में पहली आदिम जनजाति कौन सी है उसमें आपको कंफ्यूज होगा, पेपर में कोल आता है, मैंने आपको वहाँ पे किरात वगैरह कराया होगा, भले ही कमेंट सेक्शन में मैंने पिन कर दिया होगा। अब वो अलग-अलग लोग अलग-अलग मानते हैं, हर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाना और देखना कहीं सर ने करेक्शन तो नहीं किया है, करेक्शन किया होगा तो कमेंट पिन कर दिया होगा। आपका हर वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट चेक करने हैं कि कोई वीडियो में करेक्शन तो नहीं किया गया है, तो वहां पे चेक कर लेना, तो आपका ये उत्तराखंड हो जाएगा। यहां पहुंचते पहुंचते आप सोचिए एक महीना यानी 1 जुलाई से 30 जुलाई तक एक महीने के अंदर, जहां की अभी फॉर्म भरने की डेट खत्म नहीं हुई होगी, आपका Uttarakhand district series complete, Uttarakhand history complete, Uttarakhand individual topic series complete, ऐसे करते ही आप लोग 1 अगस्त से मेरी उत्तराखंड की वीडियो के साथ पहुंच जाएंगे। यानी 1 अगस्त के साथ जो मैं पढ़ा रहा हूं उत्तराखंड, जहां मैं पहुंचाऊंगा आप मुझे कैच कर लेंगे। सोचिए कितना बढ़िया प्लान के तहत ये किया गया चीजें हैं, कितनी अच्छी प्लानिंग मैंने आप लोगों को बताई है। अगर आप ऐसा करते हैं तो 1 अगस्त को आप मुझे उत्तराखंड में छू लेंगे और 1 अगस्त के बाद आप मेरे साथ चलेंगे। जो डेली वीडियो आती है बच्चों के लिए, जो उत्तराखंड वीडियो वीडियो की तैयारी कर रहे हैं, ये सब तैयारी कर रहे हैं, उनके साथ आप लोग डेली वीडियो पहुंच जाएंगे। और ये जो आप एक महीने में पहुंच रहे हैं उनको पहुंचने में 7 से 8 महीने लगे थे। इसी को कहते हैं प्लानिंग, इसी को कहते हैं रणनीति, इसी को कहते हैं सफल होने का सही विजन। ठीक है, तो आप लोग यहां पहुंच चुके हैं। अब आता है दूसरा हिंदी। हिंदी मैंने क्या दिया था आपको, uksssc हिंदी वाला जो फोल्डर है वो कंप्लीट करने को दिया था। यहां तो आप <clears throat> डेली एक वीडियो रिवाइज करेंगे। अब देखिए अब आता है हिंदी। हिंदी में क्या करना है, ज्यादा वर्क नहीं दूंगा, ज्यादा वर्क क्या नहीं दूंगा, इसमें आपको इस टाइम पे क्या करना है ध्यान देना। इसको मैं इरेज करता हूं इधर वाले को। हिंदी में आपको क्या क्या करना है देखिए, मैंने जो वीडियोस बनाई हैं उसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जहां आप लोग कुछ ध्यान देना, उसके अंदर आपको सब समझ आ जाएगा। एक आपको देखना है तत्सम तद्भव वाला चैप्टर, इसके अंदर जाओगे जो हिंदी uksssc हिंदी वाला फोल्डर होगा, इसको देखोगे, इसमें जो जो बताया होगा, जबकि लास्ट के 7 या 8 या 10-15 दिन पहले की ही वीडियो है। एक ये एक देखोगे विलोम शब्द वाली वीडियो, विलोम पर्यायवाची, जैसा बताया होगा इसको फॉलो करना, विलोम पर्यायवाची। एक बताया होगा देशज शब्द वाला, देशज और विदेशज शब्द, ठीक है, विदेशज शब्द। और इसके अलावा एक दिया होगा लोकोक्ति और मुहावरे, मुहावरे और लोकोक्ति, ठीक है, लोगों की उक्ति जो होती है। तो ये जो चैप्टर हैं तत्सम, तद्भव, विलोम, पर्यायवाची, देशज, विदेशज, मुहावरे, लोकोक्ति, और इन्हीं में मतलब आपको जो भी इस टाइप का चैप्टर दिखेगा, कहीं अनेकार्थी वगैरह भी दिखेंगे, पर्यायवाची के साथ साथ अनेकार्थी भी लिख लीजिए इधर, ठीक है, अनेकार्थी, अनेकार्थी या एक शब्द के लिए अनेक शब्द, कुछ ऐसा दिया होगा। ये जो चैप्टर है हिंदी के ऐसे चैप्टर हैं जिसको हम बहुत लाइट लेते हैं। हम सोचते हैं यार मुहावरा ही तो है, कर लेंगे, हम सोचते हैं विलोम है, कर ही लेंगे, पर्यायवाची आया है एक आध कोई पढ़ा लिखा आया ही जाएगा, तत्सम तद्भव कर लेंगे। ये जो है आपको वहीं के वहीं बेहोश करता है, वहीं के वहीं धराशायी करता है। आप समझ ही नहीं पाते हैं बीस नंबर की हिंदी में छह से सात नंबर का रोल इसका है। आप इसको लाइटली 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 कहते हो और शब्द वहाँ टिपिकल आ जाते हैं, वहीं के वहीं आत्मा परमात्मा को पसंद आ जाती है और आपको यही होश नहीं रहती है कि यार हमारा बीस नंबर से पाँच छः छः नंबर तो यहाँ घुस गई, तो कहां से हिंदी में स्कोर कर पाओगे। इस दौरान जो आने वाला समय है इस वीडियोस को आप लोग कंप्लीट करोगे और इसमें जो जो मैंने प्लानिंग बताई है आप लोगों की, इस वाले में हिंदी uksssc वाले फोल्डर में आपको ये मिलेगा, जो भी प्लानिंग बताई है इसको आप लोग एग्जैक्टली उसी तरीके से फॉलो करना, हिंदी में आपकी अच्छी खासी कमांड बन जाएगी, यानी हिंदी के क्षेत्र में आप बहुत बेहतर करने लग जाओगे। तो होगा क्या, तीस जुलाई तक आप लोग कहाँ पहुंच जाएंगे, हिंदी में आपको लगभग मेरे साथ पहुंच जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ आपके दो फोल्डर छूटते हैं, एक हिंदी जहां पे आप साहित्य वाला पोर्शन है उसको अभी नहीं छूना है, हिंदी की किसी किताब को नहीं छूना है, और साथ ही साथ हिंदी का जो आपका मैंने पत्र लेखन वाला पोर्शन करा रखा है उसको भी अभी टच नहीं करना। सिर्फ और सिर्फ uksssc हिंदी के अंदर इतना। अब देखिए उत्तराखंड कितने आगे पहुंच चुके हैं। हिंदी जहां मुझे सात से आठ महीने, पाँच छह महीने लगे पढ़ाते पढ़ाते, आपको मैंने एक महीने में वहां पर पहुंचा के छोड़ दिया। यानी इतना करते ही एक अगस्त से हिंदी के जो प्रैक्टिस या कुछ भी कराऊं वहां आप मेरे साथ पहुंच जाओगे। कितना आसान है बताओ। इस तरीके से चलोगे तो निश्चित रूप से सफलता मिलती है। हिंदी के बाद जो तीसरा और अंतिम सेक्शन आता है वो आता है जीएस का। अभी तक मैंने हिंदी और उत्तराखंड के लिए किताब पढ़ने को बिल्कुल मना किया है, ठीक है। यानी आपको क्या करना है, उत्तराखंड की बुक फिलहाल नहीं पढ़नी है और साथ ही साथ हिंदी की भी बुक आपको फिलहाल नहीं पढ़नी। दोनों बुकों से आप अपने को परहेज करना, बचना। तीसरा पोर्शन आता है जीएस। आप लोगों ने अगर जिसने फॉलो किया है वो कहाँ पहुंचा होगा जीएस, उसने हिस्ट्री और लूसेंट एमसीक्यू हिस्ट्री कंप्लीट कर ली होगी, ये मान रहा हूं मैं। अब आता है आपका जीएस वाला पोर्शन। लूसेंट ही पढ़ोगे, कहाँ से शुरू करोगे, पॉलिटी से। नेक्स्ट, ठीक है, पॉलिटी और पॉलिटी के साथ पॉलिटी एमसीक्यू, पॉलिटी एमसीक्यू, और बुक का नाम है ल्यूसेंट। ल्यूसेंट ही आती है दोनों, ठीक है, ल्यूसेंट। और ये वाली जो ल्यूसेंट है ये ल्यूसेंट जीएस का पोर्शन है और ये ल्यूसेंट ये वाली जो है ये एमसीक्यू का है। दोनों ल्यूसेंट का ही वर्जन है, आपको मिल जाएगी मार्केट में, वैसे भी आप सभी के पास होगी, बेसिक किताब है। तो यहाँ आप लोग कैसे पढ़ोगे, जैसे पहला चैप्टर आपने ल्यूसेंट जीएस का पढ़ा, जीएस वाली बुक से, सेम चैप्टर को ल्यूसेंट एमसीक्यू में आके चेक करोगे कि कितने क्वेश्चन मुझसे बन रहे हैं। उससे क्या होगा, एक तो पता चल जाएगा कि एग्जाम में क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या रहता है, दूसरा आपको कॉन्फिडेंस भी जनरेट हो जाएगा, यानी अपना कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा, एग्जाम में क्वेश्चन पढ़ने के तरीके भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो होगा क्या, जीएस जो है आप 30 जुलाई तक क्या क्या कंप्लीट कर चुके हैं, ल्यूसेंट हिस्ट्री, ल्यूसेंट पॉलिटी को कंप्लीट कर चुके होंगे। यानी जीएस वाला पोर्शन जो है, अगर आपको लगता है कि बुक से पढ़ने में आपको समझ नहीं आ रहा ल्यूसेंट वाला पोर्शन पॉलिटी का, तो आप सेम वीडियो को मैंने पढ़ाया हुआ है भारतीय राज्य व्यवस्था करके, उसके अंदर आपको प्रस्तावना, मूल अधिकार, नागरिकता, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, उपराष्ट्रपति, संसद, इसके अलावा न्यायपालिका जैसे चैप्टर देखने को मिलेंगे। लेकिन मैं आप लोगों से कहूँगा फिलहाल उनको मत छूना, क्योंकि वहां ना आपको यूट्यूब पे ही बहुत टाइम निकल जाएगा। तो मैं आपसे ये कहूंगा कि इस चीज को, बेसिक चीजों को आप इन बुकों से करोगे, ठीक है। तो जीएस में आप लोग यहां पहुंच जाओगे। अब आपका जो है अंतिम चीज रहती है, जब आप इतना करते हो वो सुनिए, ये आपकी टोटल के टोटल क्या प्लानिंग, यानी प्लानिंग क्या है आपकी, उत्तराखंड कैसे पढ़ना है, जीएस कैसे पढ़ना है और हिंदी कैसे पढ़ना है, और पैटर्न क्या है एग्जाम का, उत्तराखंड जीएस हिंदी। जीएस के अंदर थोड़ा सा उसने रीजनिंग और उसके क्वेश्चन देता है, वो रीजनिंग मैथ्स वगैरह नहीं आती। तो अब आप खुद से पूछिए, क्या आप इतना करेंगे तो आपका सिलेक्शन कौन रोकेगा बताओ। मेहनत तो आप कर ही रहे हैं, कई लोग आएंगे आपसे कहने वाले कि ऐसे सिलेक्शन नहीं होता, इतना पढ़ना होता है, ये पढ़ना होता है, लेकिन आप सिर्फ और सिर्फ क्या करो, जैसे पहले पंद्रह दिनों का उनको काम दिखाओ। जिसने आपसे किसी ने ये कहा था कि यार ऐसे सिलेक्शन नहीं होता, आपको ये ये करना पड़ेगा, आप सिर्फ पहले के पंद्रह दिनों का काम दिखाना, बोलना यार मेरा ये काम है, ये नोटबुक बनाया है, इस प्रकार से मैं पढ़ रहा हूँ, क्या आप कहेंगे कि मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। वही इंसान जो आपसे कहता सिलेक्शन नहीं होगा, कुछ देर के लिए अपने आप में क्या हो जाएगा, बेहोश हो जाएगा, मतलब आपके सामने नहीं होगा, घर जाके होगा, कहेगा यार कह तो ठीक ही रहा है, पढ़ तो ठीक ही रहा है, हम भी ऐसा ही पढ़ते, कुछ अनोखा तो पढ़ते नहीं है। हमने क्या किया, हमने ताल एक जगह लिख दी, हजारों लाखों तालों के नाम लिख दिए हमने, इस बंदे ने क्या किया, समझ के मैप में ड्रॉ कर दिया, इसकी ताल एक जगह नहीं दिखेंगी, लेकिन इससे कहीं ना कहीं उसको दिखाया हुआ है, इसके दिमाग में है वो तालें, और हमारे दिमाग में है ही नहीं। हमने क्या किया, मंदिर पढ़े, हमने एक जगह मंदिर के मंदिर नाम लिख दिए और उसमें से बीच में से पिक करके दूसरे से क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ये मंदिर कहाँ है। आयोग को इतनी फुर्सत नहीं है कि वो आपको बीच में से पिक करके मंदिर का ऐसे पूछे। फेमस क्वेश्चन आएगा, एक मंदिर टफ आता है तो ताल इजी आ जाएगी, ताल मंदिर दोनों टफ आते हैं तो बुग्याल इजी आ जाएगा। पेपर बैलेंस के आधार पे बनता है, पेपर ऐसा नहीं कि सबके सब टफ क्वेश्चन बना दे, सबके सब आपको ना आने वाले क्वेश्चन बना दे। अगर ऐसा होने वाला होता तो कट ऑफ तीस नंबर पैंतीस नंबर में रुक जाती। क्यों कट ऑफ सेवेंटी जाती है, यानी सेवेंटी नंबर लाने लायक तो पेपर बनाता ही होगा ना, वो जो ला रहे हैं उनसे पूछिए। तो आपका मेन ध्येय क्या होना चाहिए, जो चीजें आप पढ़ते हैं उसको पचाना सीखो, उसको डाइजेस्ट करना सीखो। जब आप चीजों को डाइजेस्ट करने लग जाएंगे, जब आप चीजों को समझने लग जाएंगे, जब आप चीजों को इस प्रकार से आगे लेके चल जाए, चलने लगेंगे, तो आपका कॉन्फिडेंस का लेवल बूस्टअप कर जाएगा। जैसे ही कॉन्फिडेंस बढ़ना लगेगा, ना आने वाली चीजें भी क्या आने लग जाएंगी, समझ आने लग जाएंगी, किताबों के प्रति, पढ़ने के प्रति भूख जागने लगेगी, और इतनी भूख जागेगी, इतनी भूख जागेगी कि बिना पढ़े रह ही नहीं पाओगे। खाना छूट जाए, पीना छूट जाए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जिस दिन स्टडी करना भूल गए, जिस दिन स्टडी मटेरियल छूट जाएगा, उस दिन बेचैनी हो जाएगी, ये निश्चित रूप से। क्यों?
ये सब उन बच्चों के लिए है जिसको वास्तव में जॉब की दरकार है, जो 110% मेहनत करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि वो पूरा का पूरा समय दे, लेकिन उनको गाइड करने वाला नहीं होता। देखो समय तो आप दे ही रहे हैं ना। मैं तो उन लोगों से इतना ज़्यादा खुश हुआ जिसने मुझे सातवें या आठवें दिन कहा कि हमारा डिस्ट्रिक्ट सीरीज कंप्लीट हो गया सर, अब हम क्या करें। सोचिए कितना मतलब डेडिकेशन उन लोगों ने दिखाया। तो इस प्रकार के डेडिकेशन को दिखाने के बाद कौन सी ताकत ऐसी बताओ जो आपका चयन रोक सकती है। एक महीने के अंदर लोग फॉर्म फिल कर रहे होंगे, आप कहां पहुंच चुके हैं खुद आप लोग सोचिए। बशर्ते कि आपको थोड़ा सा स्टार्टिंग में नोट बनाने होते हैं, लिखना होता है, हाथ में दर्द होता है, आप लोग इतना करना पड़ेगा क्योंकि चयन लेना है। तो इस प्रकार के स्ट्रगल को, इस प्रकार की मेहनत को आप लोगों को अपने जीवन में क्या करना पड़ेगा, एक हैबिट के रूप में, एक हैबिचुअल रूप में इसको लेके आना होगा, ठीक है। तो इन बातों को आप फॉलो कीजिएगा। किताबों से फिलहाल आपको दूरी बना के रखनी है, किताबें अभी नहीं पढ़नी है। एक अगस्त के बाद से यानी आने वाली 30 जुलाई जो होगी वहां से आपको पूरी प्लानिंग बताई जाएगी, किस किताब को पढ़िए, कैसे पढ़िए, कितना समय दीजिए। जब आप उस प्रकार से चलेंगे तो आपका निश्चित रूप से सिलेक्शन होगा। अब लास्ट बात, दो शब्द आप लोगों के लिए मैं मोटिवेशन के लिए कहूंगा और उन शब्दों को आप निश्चित रूप से रूप से गौर करेंगे और अपना क्या करेंगे, चयन के लिए पूरी जी जान लगाएंगे। देखिए हर किसी को मैं हमेशा से कहता हूँ, हर किसी के हालात, हर किसी के फैमिली बैकग्राउंड एक समान नहीं होता है। कोई बहुत ज़्यादा कम संसाधनों में मेहनत कर रहा है, किसी किसी के पास इतने कम संसाधन हैं कि किताबों को लेने के लिए भी उसके पास पैसा नहीं होता, दस दस पंद्रह पंद्रह बार उसको सोचना पड़ता है। किसी भी तरीके से वो मेहनत मजदूरी उनके माता पिता करके चार सौ पाँच सौ रुपये दिहाड़ी ला के उन बच्चों को पढ़ा रहे हैं। तो उन अभाव में, उन अभावों के साथ जो अध्ययन कर रहा है, जो मेहनत कर रहा, उनसे आप लोग सीखिए, क्योंकि आप लोगों के पास एटलीस्ट ऊपर से छत दी गई है, एटलीस्ट टाइम पे आपको खाना मिल जा रहा, भले ही सूखी रोटी क्यों ना मिलो मिले, लेकिन आपको अपने परिवार की, अपने अपनी आने वाली पीढ़ियों की पूरी की पूरी जिम्मेदारी अपने कंधों पे लेके आगे बढ़ना है। क्योंकि एक आदमी अगर परिवार में संभल गया, सरकारी क्षेत्र में आ गया, देखो मैं ये नहीं कहता हूँ कि हर किसी को आईएएस बनना है, हर किसी को पीसीएस का एग्जाम क्वालिफाई करना है, हर किसी की अपनी क्षमता है, हर किसी का अपना नजरिया है चीज़ों को देखने का। आप अभी जहाँ पे तैयारी कर रहे हैं, आपको अपने करियर को सेटल करने की ज़रूरत है। यहाँ पे अगर आप सेटल हो जाते हैं, भविष्य में आप आगे बढ़िए, निरंतर आगे बढ़िए, अपनी मेहनत करते रहिए, अपने जो है प्रमोट कीजिए, अपनी जो जॉब है आगे की जॉब को पकड़ने की कोशिश कीजिए, लेकिन एटलीस्ट अभी आपको अपना एक बेस बनाना है ताकि आप अपना, अपने परिवार का, आने वाले पीढ़ियों का क्या कर सकें, अपने परिवार से संबंधित भरण पोषण अच्छे से कर सकें, एक उन्हें एटलीस्ट इतनी मिनिमम सुविधाएं आप दे सकें जिन चीज़ों को आपने अभाव के कारण महसूस किया है, आपको नहीं मिल पाई वो चीज़ें, उसका दुख आप लोग जानते हैं, कई ऐसी चीज़ें होती हैं। तो जहाँ तक मेरी वीडियो का सवाल है, फीस वगैरह का कोई स्ट्रक्चर नहीं है, ठीक है।
आपको लाइक, कमेंट और शेयर करना है डेली के डेली वीडियो को। भले ही मैं सभी कमेंट को रिप्लाई ना कर सकूं, लेकिन पढ़ता सब कमेंट हूं, ठीक है। जब समय मिलता है मैं सारे कमेंट पढ़ता हूं और जो मुझे लगता है कि आवश्यक है उसका मैं रिप्लाई भी देता हूं। बाकी आपकी जो फीस होगी आपकी वो स्वैच्छिक है, यानी आप एज ए गुरु दक्षिणा मुझे दे सकते हैं। जो आपको लगता है कि आपको 1% भी समझ आया तो आप अपने स्तर पे स्वैच्छिक रूप से दे सकते हैं। और कहाँ पे देना है, जो मैंने गूगल पे का एक नंबर दिया हुआ है, हालांकि वो मेरा कॉलिंग नंबर नहीं है, मेरे नाम से नहीं है, लेकिन वो study with yogesh को ही मिलेगा उसका रेवेन्यू। और वो जो चीज़ें होंगी उन अभावग्रस्त लोगों के लिए जिसको चीज़ें समझ, मतलब क्या कहते हैं, जिसको कुछ समस्या होती है किताबों को लेने में, जिसको अध्ययन सामग्री नहीं मिल पाती, या मैं अपने बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ आप लोगों को तैयारी करा पाऊँ, उसके तभी वो पॉसिबल होगा जब आप लोग उसको सहयोग करेंगे। और उसका जो नंबर है मैंने अपने अबाउट वाले सेक्शन में डाला हुआ है, आप लोग वहां से देख लेना, कमेंट सेक्शन में किया है, वो नंबर है ये 8126206068। इस पे आप लोग कॉल वगैरह व्हाट्सएप वगैरह नहीं है, कॉलिंग मत करना इस पे, क्योंकि इसको मैं रखता नहीं हूँ अपने, मैं पिक नहीं करता हूँ। लेकिन हाँ, ये जो रेवेन्यू है ये मेरे पास ही आता है, study with yogesh को ही मिलेगा। और ये किस चीज़ के लिए है, ये उन लोगों के लिए है जो किसी न किसी अभाव के कारण अपना आगे नहीं पढ़ पा, कर पाते हैं। और ये सिर्फ क्या है, स्वैच्छिक है। और स्वैच्छिक का मतलब एक प्रकार की गुरु दक्षिणा, वो कब, जब आपको लगेगा कि 1% आपको फायदा हुआ है तो आप 1 रुपये, 10 रुपये, 5 रुपये, 10, 15, 20, 50, 100, जितना है आपकी क्षमता उसके हिसाब से जब मर्जी आए। लेकिन एक फाइनल चीज है, जब आपका सिलेक्शन होता है, जब आप फाइनली सेलेक्ट होंगे, तब तो मैं हक से मांगूंगा भाई, तब तो मेरा हक बनता है। गुरु दक्षिणा नहीं होगी, वो तो पार्टी होगी, वो भी जश्न मनाया जाएगा। लेकिन अभी क्या है, मेहनत करने की जरूरत है, वो बात की बातें हैं, वो आपके लिए बाध्यकारी होगा, ये आपके स्वैच्छिक है, ठीक है। फिर मिलता हूँ आप लोगों के साथ, उम्मीद करता हूँ ये सेशन आपके समझ आया होगा, इसको आप फॉलो करेंगे, अपना ध्यान रखिए। Thank you.